नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, 13 नवंबर धनतेरस पर मिथुन राशि वाले लोगों का भाग्य बदल जाएगा, मिलेंगी बहुत बड़ी खुशखबरी। इन लोगों के जीवन के सारे दुख तकलीफें, समस्याएं, संकट और आर्थिक तंगियों से भी आप लोगों को छुटकारा मिलने वाला है। आपके जीवन में आपको विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होने वाली है। कार्य क्षेत्र में भी आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे तथा आपकी जिम्मेदारी में बढ़ोतरी होंगी। आपको अलग अलग क्षेत्रों से काफी खास और काफी नई जानकारी की प्राप्ति होंगी। और धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा के साथ साथ धन के देवी कुबेर महाराज जी की कृपा और गौरीपुत्र गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में विशेष बड़ा खुशखबरा होने वाले हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से, भगवान गणेश जी की कृपा से और धनवंतरी देव जी की कृपा से आपके जीवन में आप रचनात्मक क्षमताओं में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके द्वारा बचाया गया धन भी आपके काम आ सकता है। दोस्तों और घर वालों के प्यार का सहयोग मिल सकते हैं। परिवार में ढेरों खुशियां रह सकती हैं। आपके सुख समृद्धि के निवास होंगे। व्यापार व्यवसाय धंधे से संबंधित तमाम बड़ी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है। व्यापार व्यवसाय में भी आपको भारी फायदे हो सकते हैं। आप अपने आप को काफी खुशी महसूस कर सकोगे। बच्चों के साथ समय बिताना भी आपके लिए शुभ होंगे। आप अपने मित्रों के साथ किसी मनोरंजक यात्राओं पर जा सकते हैं और इस समय का आनंद उठा सकते हैं। जो लोग व्यापारी वर्ग के हैं उनके लिए समय काफ़ी अच्छा रह सकता है। आपके मुनाफे में बढ़ोतरी होंगे। कार्य क्षेत्र में भी सोची समझी रणनीति भी आपके काम आ सकती हैं और इस समय आपको जीवन में लगातार आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। गौरीपुत्र गणेश जी की कृपा से, धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से और धनवंतरी देव जी की कृपा से जीवन में फिर से आपके नए खुशियों की प्राप्ति होंगे। आप लोगों पर भगवान भोलेनाथ जी की कृपा से कामकाजों में सफलता मिलने की पूरी संभावना बन रही है। जो लोग कुंवारे हैं उन लोगों को विवाह का अच्छा प्रस्ताव मिल सकता है। पूजा पाठ में आपका अधिक मन लग सकता है। आपके द्वारा किए गए पुराने कार्यों का परिणाम मिल सकता है। आप अपने करियर में नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आप अपने प्यार का प्रपोज कर सकते हैं जिनसे कि आपको सफलता अवश्य प्राप्त होंगी। आपको किसी छोटी मोटी यात्राओं पर जाना पड़ सकता है और किसी कार्य में आ रही अड़चने भी दूर होंगी। प्रेम विवाह करने की आपकी कोशिशें भी काफी हद तक सफल होंगी तथा परिवार में माता पिता का सहयोग मिल सकता है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के कष्टों का निवारण होंगे। बस आप सभी लोग को ईश्वर पर अपनी श्रद्धा बनाए रखने की जरूरत होंगी। आपके ज्यादातर कार्य भी आसानी से पूरे होंगे। आपको कार्यस्थल पर भी कई ऐसे अवसर मिल सकते हैं। जो लोग नौकरी पेशा करते हैं उन लोगों को कार्य क्षेत्र में बड़ा कार्य करने के मौके मिल सकते हैं। पारिवारिक खुशियों में बढ़ोतरी होंगे। स्नेहीजनों के मुलाकात भी आपके बेहतर होंगे।
आत्मसम्मान भी काफी बढ़ सकता है। संतुलित कार्य भी आपके सही समय पर हो सकते हैं तथा आपको अपने जीवन में लगातार एक्सरसाइज करने की जरूरत होगी। आपके शारीरिक थकान के कारण आपके जीवन में थोड़ी सी परेशानी बढ़ सकती है, परंतु आपके जीवन में आपको तरक्की का लाभ मिल सकता है। व्यापार के क्षेत्र में आपको अधिक धन लाभ हो सकते हैं। घर के माहौल को आप काफी अच्छा बना सकते हैं और अधिक मान सम्मान की प्राप्ति कर सकते हैं। घर में खुशहाली आ सकती है। आप लोगों की आर्थिक तंगियां भी दूर होंगी और बजरंगबली की कृपा से आपके लिए आने वाला समय बेहद जीवन में खुशहाली ला सकता है। आप आत्मविश्वास से अभिभूत होंगे। कामकाजों में आपका मन लग सकता है। आप अपने जीवन में अपार सफलताओं को हासिल कर सकते हैं, चुनौतियों को दूर कर सकते हैं। प्रेमियों के साथ गलतफहमियां भी आपके अवश्य दूर होंगी तथा आप लोगों को जीवन में कारोबार में अधिक वृद्धि हो सकती है। आप अपने जीवन में चल रही सभी प्रकार की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में लगातार प्रगति भी होंगी। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर स्थापित होंगे। विद्यार्थियों को भी प्राप्ति होंगी तथा आपके जीवन में आने वाले समय आपके जीवन में नई तरक्की और खुशियों को ला सकता है। आपके वैवाहिक जीवन में लगातार प्यार बढ़ सकते हैं। नए खास दोस्तों से आपके जीवन में खुशहाली आ सकती हैं। आप बहुत ही भाग्यशाली रह सकते हैं। जीवन में लगातार खुशखबरी को प्राप्त करके आप काफी ज्यादा सौभाग्यशाली महसूस कर सकते हैं। ऑफिस और कार्य क्षेत्र में भी आपको किसी काम काजों के लिए काफी ज्यादा सहारा जा सकता है। आपकी इज्जत की जा सकती है। माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहेंगी और रोजगार के क्षेत्रों में आपको बढ़ोतरी हो सकती है, जिनसे कि आपकी आमदनी में इजाफा हो सकता है। आपके सभी दुख दर्द और समस्याएं भी अचानक से खत्म हो जाएंगी। वर्षों पुरानी मनोकामनाएं भी आपकी जल्दी ही पूरी हो सकती हैं। बच्चों के भविष्य की चिंताएं भी आपके इन दिनों खत्म हो सकती हैं। आपके जीवन का हर पल हर लम्हा शानदार तरीके से बीतेगा तथा मां लक्ष्मी भी आपके घर में प्रवेश कर सकते हैं। दीपावली के पावन पर्व में आपके जीवन में खुशियां आ सकती हैं, जिनसे कि आसपास के लोगों के साथ आपके संबंध काफी अच्छे होंगे और आपके धन दौलत पर जुड़ी सारी की सारी इच्छाएं पूरी होंगी। आपके दृढ़ इच्छा शक्ति के बलबूते भी आप अपनी हर समस्याओं का समाधान कर पाने में समर्थ होंगे और आपके जीवन में घर में नई और कई काफी खुशियां आ सकती हैं, खुशियों की बरसात हो सकती हैं। आपकी अधूरी इच्छाएं भी आने वाले दिनों में अवश्य पूरी होंगी। अपनों का सहयोग और प्यार प्राप्त हो सकता है। आप अपने जीवन में सफलताओं को अर्जित करने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। व्यापार रोजगार में तरक्की हो सकती है और हनुमान जी आपकी राशि में अच्छा बदलाव कर सकते हैं। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए नई मिसाल को कायम कर सकते हैं। आपको नई योजनाओं से जुड़ने का मौका मिल सकता है, जो आपकी तरक्की में अहम भूमिका को निभा सकता है। आपको अपनी मेहनत का आशा के अनुसार लाभ मिल सकते हैं। आपके भौतिक सुख सुविधाओं में अधिक खर्च हो सकता है। जीवन साथी के साथ आपके संबंधों में मधुरता रह सकती है। घर परिवार में आपके खुशियों का आगमन हो सकता है और मां लक्ष्मी जी आपके घर में इस समय विराजमान होने वाली हैं। आप अपने आप पर भविष्य पर ध्यान देने की अवश्य कोशिश करें। कीमती चीजों की खरीदारी करने से पहले आपको सोचने समझने का प्रयास करने होंगे। व्यक्तिगत और वित्तीय पहलुओं को मजबूती करने होंगे तथा आप लोगों की किस्मत भी अचानक से चमकने वाली है। और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में आप सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। इस समय आपके भाग्य का दरवाजा भी खुलने वाला है और आपके लिए आने वाला समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। लव लाइफ के मामले में किए गए प्रयास सफल होंगे। मित्रों, अगर आप बेरोजगार हैं और नौकरी पाने की इच्छा रखते हैं तो ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि इस समय माता लक्ष्मी जी के सच्चे दिल से आप पूजा करें। माता लक्ष्मी जी की पूजा उपासना करने के उपरांत आप घर में अगर आपके गाय हैं, गौ माता है या आसपास में कोई गौ माता है तो आप उनके चरणों को स्पर्श करें, उनको हरा चारा खिलाने का प्रयास करें। ऐसा करने से आपको नौकरी मिल सकती है, व्यापार व्यवसाय में धन लाभ हो सकता है, आपके जीवन की सारी समस्याओं का समाधान हो सकता है। आप दिन जिनमें सच्चे प्यार की प्राप्ति कर सकते हैं। आपका कारोबार भी दिन दुगुना रात चौगुना तेजी से कामयाबी की नई ऊंचाइयों को छुएगा। आप हर तरफ प्यार ही प्यार फैला सकते, आपको कोई भी नहीं रोक सकता। आपका आने वाला समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। आपको इतना पैसा मिलेगा कि आप अपने सभी कर्ज को मुक्त कर सकते हैं। आप जीवन में तरक्की को हासिल कर सकते हैं। राजनीतिक और प्यार के क्षेत्र में आप सफलताओं को हासिल कर सकते हैं। वहीं माता लक्ष्मी जी धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपका रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त हो सकता है, जिनसे आपकी आर्थिक स्थिति में वृद्धि होंगी, आपके सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होंगी और प्रेम संबंधों में मधुरता आ सकती है।